असलाम अलेकम दोस्तों गासी करीट्स में आप लोगों को वेलकम कहते हैं आज हम किताबों को जिल्द करना सिखेंगे तो यह हमने बुक्स लेनी है इन शीट्स की मदद से हम इनको जिल्द करेंगे इसके लिए हमें यह शीट्स चाहिए और यह स्टैपलर चाहिए यह टेप चाहिए और यह पिन्स चाहिए इस स्टैपलर में बगाने के लिए और यह कैंची चाहिए और यह थोड़ी चाहिए तो चलिए बुक्स को जिल्द करना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम पिन्स का साइज चेक करेंगे कि ये बुक्स के लिए सः है तो ये पिन्स को आम नोदिए लिएया है। ये नगा लिया है। ये शची जाइधा पितो ही के देखना है। इसको अब डालाईगे। यहां से बटन को प्रेस करेंगे यह बाहिर आ गया है इसमें इसे पिन्स को लगाएंगे और इसको कार देंगे तो आप बुक्स को इस तरह से बराबर कार देंगे बराबर करने के बाद इस पर हमें शीट्स को रखेंगे कि इससे बराबर करता है स्सीट्स को सब्सक्राइब यहां से मैं इसको पराबर तकाsorry है अब दूस्री शीट्स को भी बगारेंगे अब हम इस पर यहां से प्रेस करने के बाद हम इसको यह जो है जो इजाफी पीस है इनको काट लेंगे इजाफी पीस पे उनको हमने काट लिया यह आप देख सब्सक्राइब बराबर हो चुगी है इसको इस टेप की मदद से टेप को यहां पे चिपकाएगे एक यह टेप को हमने लगा लिया है आदा शीथ के साथ चिपकाए और आदा ये अंदर की साइट पर जो गत्ता है इसको यह आप देख सकते हैं उसको आप में पोल्ड करके लगा लिया है यह कुछ इस तरह से लगा रही है आप दूसरे साइट पर भी लगाएंगे इस तक शीट को उठाना है और पहले यह जो गत्ता है बुक का इसको उठा के तो इसको जेंटली ऐसे प्रेस का लेना है अदर की तरफ इस तरह से इसको फोल्ड लगा लिए इस साइड पर लगाने के बाद हम इसकी जो फ्रंट लाइन है तर लगाएंगे तो यह हमारे पास बाहर से कुछ इस तरह से नजर आ रही है और अंदर की तरफ पहले पे यह देख्टे को हमें यहां से साथ जो लिए अब अब दो कुल सेम प्रोसेस सब्सक्राइब करेंगे इस से चोड़ी टेप है वो भी मिलती है तो लेकिन मैं यही यूज करूं इसी को दोबार यूज करेंगे यहां पे इसको राक के इस तरह से पादने के बाद इसको ऐसे फोल कर लिए फोल करने के बाद इस साइटे प्रदा के तो इसको फोल कर दो तो दीजिए ये हमारी बुक्स जो है वो जिल्द हो चुकी है अब देख सकते हैं तो इंशाला अगरी वीडियो में आप लोगों को स्टैपलर के बगार जो है इसको जिल्द करना सिखाऊंगी तब तक के लिए लाफेज